मुझा शराब पिना आजकल बहुत ही क्वामों हो चुका है कोई भी सोशल फंक्शन हो पार्टी है तो लोग शराब पीते हैं जो शराब पीता नहीं है उसको टीज किया जाता है पुरुच जैसा पुरुच तू शराब नहीं पीता ऐसा करके उसको टीजिंग किया जाता है या उसको नीचे बताया जाता है तो आएए हम आज देखते हैं कि शराब से शराब पिने से आदमी सुस्त हो जाता है जो ब्रेन का इनिविट्शन जो है इनिविट्री सिस्टिम जो है उसके उपर शराब असर करती है और इसलिए शराब पिने के बाद में थोड़ा आदमी को रिलाक्स लगता है टेंशन फ्री एंग्जाइटिव फ्री उदासिंता कम ऐसा उसको लगता है कि ऐसा ठीक लग रहा है भी शराब पिने से सब भूल जाता है और उसको रिलाक्स फिल होता है इसलिए वो शराब और लेते रहता है मगर पाया ऐसा गया है कि 11 में से एक पुरुष अभी नॉर्मली शराब लेते हैं 11 में से एक और 25 में से एक महला शराब लेती है और वो उसकी उपर है डिपेंडनेंट है और यह जो है यह कॉस्मो पॉलिटन सिटी का मतलब जो बड़े बड़े शहर है वहां का जो आता है तीम से एक शराबी जो है उसको डिपरेशन होता है और 6 में से एक महला वेखो शराब के कारण कुछ ना कुछ समस्या पैदा होती है मतलों हर तीन वेक्ति के पीछे एक वेकिको डिपरेशन है शराबी में और ऊसमें 50-50 प्रतिशंद यो कहले तो अरे झायें आसे यह हुए और रेत दिए दोनों जुड़ां से सुकरेट भड़ान ओर ऑर शेक्राब और syसेड खरना तो श्राब और अब कमा ही हका विवाद आधिक नहीं के शिवसाइड का सिट उसमें से 90 परसेंट लोगों को depression है और कुछ लोगों को depression है और वो शराबी है alcoholic है क्या है कि depression होने के बाद आपने तुरंत doctor को consult करना ज़रूरी है professional help लेना ज़रूरी है लोग क्या करते है कि कुछ नहीं हुआ चलते रहता है ज्यादा सोच मत वगरे वगरे ऐसा सला देते रहते हैं डॉक्टर के पास में ज़रूरी है counselor के पास में ज़रूरी है और आपने professional help लेते counselor help लेते है तो आपने यह बोलना चाहिए कि क्या मैं बिना दवाएका ठीक हो सकता हूँ counseling से hypnotherapy से psychotherapy से ठीक हो सकता हूँ तो वह पहले करो ताकि यदि आप बिना दवाएका ठीक होते है तो आपकी जो प्रतिकार शक्ति है मतलब आपकी muscles build होते है mental fitness अच्छा होता है जब आप बिना दवाएका वो depression का प्रतिकार कर रहे प्रतिरोद कर रहे उसको fight कर रहे और ठीक हो रहे और खुद को मजबूत करना है और आगे चलके भी कभी depression का problem आता है तो दवाए लेनी की जड़त ना पड़े हैसा आपको लगता है तो खुद को मजबूत करने के लिए counseling का ही इलाज पहले करो और counseling से होता ही नहीं है और बहुत ज्यादा serious depression है severe depression है suicidal thought है तो फिर रुकने का नहीं है फिर दवाए चालू कर देने का है मगर neurotic depression है ज्यादा depression नहीं है suicidal thought नहीं है तो counseling का इलाज करना ही जरूरी है जो लोग थोड़ा-थोड़ा अलकोल लेते हैं और बहुत जादा समय तक लेते हैं ऐसे लोगों में भी depression की बिमारी ज्यादा पाई गई है क्योंकि वह होता क्या है कि थोड़ा-थोड़ा ले रहे अलकोल उनको और बाद में उसको depression होगा या फिरो बनता नहीं है तो वह fight नहीं कर सकता जो रोज की challenges से रोज मरा की जिन्दगी में problems उसको fight नहीं कर सकता बिना अलकोल का और यह वह अलकोल लेता नहीं है तो उसको depression आने के chances बहुत जादा ऐसे लोगों depression भी आता है और anxiety भी आती है इन शॉट क्या है कि alcohol और depression का बहुत करीबी रिष्टा है लोगों ने अपना mood stable रखने के लिए anxiety से free होने के लिए depression से free होने के लिए शराब बिलकुल नहीं लेना चीए क्योंकि ऐसे लोग anxiety और depression का स्विकार जल्दी बन सकते हैं कभी कभी ऐसा होता है कि anxiety depression है आफ शराब लेते हैं anxiety depression दब जाता है उसका इलाज होता नहीं है और फिर एक दिन वो बम फुट जाता है बहुत चार डिपरेशन बाहर आता है और आजमी सुसेड किया ऐसा मालूम ब लगता कोई pleasure नहीं है कोई मजा नहीं आ रहा है उदास लग रहा है रोना आ रहा है anxiety बहुत रही है घबराठ है नीन नहीं है फूख कम लग रही है समझ आना कि उसको depression का शिकारी बन रहा है धरे-धरे depression उसको हो रहा है तुरंद प्रपेशन लेना जरूरी है शराब के अकेंप्रोसेट है कि जो दवाई से पिने की इच्छा होती नहीं है या पिया तो मजा नहीं आती है तो यह सब दवाई देते हैं तो definitely शराब का इलाज हो सकता है अल्कॉल एडिक्शन का इलाज हो सकता है और डिप्रेशन का भी फिर उसका मतलब कंट्रोल में आ जाएंगा या डिप्रेशन जिदी है तो उसका भी इलाज कर सकेंगे वो दब नहीं आएगा यब आपका अच्छा लगा तो जरू लोगों को शेर करो चैनल को सब्सक्राइब करो लाइक करो आपका ख्याल करो परिवार का ख्याल करो समाश का ख्याल करो क्योंकि आप बहुत बहुंग यह थैंक यू बेर मुच